नमस्कार, आप देख रहे हैं dtv bharat। मैं हूं अभिषेक मिश्रा। जन अधिकार पार्टी के सुप्रीमो पप्पू यादव को न्यायिक हिरासत में गए तकरीबन 100 दिन हो गए हैं और कई बार पप्पू यादव ने भावुक होकर ट्वीट किया है। बिहार में बाढ़ जैसी आपदा है और बाढ़ बिहार के कई ज़िले बाढ़ की चप, बाढ़ के चपेट में हैं। तो पप्पू यादव जब होते थे तो कई तरह की तस्वीरें सामने आती थी। उनका जो पॉलिटिकल स्टाइल कह लें या फिर उनकी जो संवेदनात्मक सियासत कह लें, वो बाढ़ पीड़ितों की मदद करते नजर आते थे। आज पप्पू यादव नहीं हैं, जाहिर तौर पर बाढ़ पीड़ितों को इसकी कमी खल रही होगी। हमारे साथ बातचीत करने के लिए जन अधिकार पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष राघवेंद्र कुशवाहा सर हैं। सर, पप्पू यादव नहीं हैं, बहुत लोग मिस कर रहे होंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, खास तौर पर बिहार के वे लोग बहुत मिस कर रहे हैं जो बाढ़ से जद्दोजहद कर रहे हैं। पूरे बिहार में लगभग आधी से अधिक आबादी बाढ़ की विभीषिका का दंश झेल रही है। ऐसे में उनको लगता है कि कोई मेरे दुख और दर्द को समझने वाला अगर कोई एक व्यक्ति था बिहार में तो वो पप्पू यादव थे। आपने देखा होगा, चाहे पटना का बाढ़ हो, चाहे कोसी का बाढ़ हो, या उत्तर बिहार के किसी भी जिला में कभी भी बाढ़ या किसी तरह की आपदा आती थी तो सबसे पहले पप्पू यादव जी वहाँ पहुँचते थे और उनके सुख दुख को हर संभव दूर करने का प्रयास करते थे। आज पूरा बिहार ऐसे एरिया में भी बाढ़ है जहाँ कभी बाढ़ नहीं आता था। नालंदा में बाढ़ है, कैमूर में बाढ़ है, पटना के कुछ ऐसे एरियो में बाढ़ है जो कभी बाढ़ सुनते नहीं थे लोग। वहाँ के बच्चे आज अपने जीवन में पहली बार बाढ़ देख रहे होंगे और वो सबों की जुबान पर आज पप्पू यादव हैं। तो पप्पू यादव जी भले ही जेल में हैं, वे रहते तो हम लोग भरपूर लोगों की मदद करते, लेकिन हम लोग भी यथासंभव उनको अपनी ओर से बाढ़ पीड़ितों को जो भी संभव हो पा रहा है, जन अधिकार पार्टी के कार्यकर्ता उनके घरों तक न पान तो पान की डंडी ही सही हम लोग वहाँ मुहैया करा रहे हैं।
पार्टी भी मिस कर रही होगी जिस तरह से बिहार की राजनीति का घटनाक्रम है और आसार भी नज़र आ रहे हैं और भविष्यवाणियां भी की जा रही हैं कि बिहार मध्यावधि चुनाव की ओर बढ़ रहा है। जाहिर तौर पर अगर मध्यावधि चुनाव की तरफ बढ़ रहा है तो इस चुनाव की तैयारियों को लेकर झटका भी लगा है पार्टी को, आपकी पार्टी के सुप्रीमो नहीं है।
देखिए, सांगठनिक तौर पर तो हम लोगों को कोई बहुत परेशानी नहीं है, क्योंकि उनके गिरफ्तारी के आज 100 दिन हो चुके हैं और इन 100 दिनों में, बीते 100 दिनों में हम लोगों ने तरह-तरह के कार्यक्रम किए। लगभग 2 दर्जन से ज़्यादा तरह के कार्यक्रम किए। बिहार के विभिन्न ब्लॉक, विभिन्न पंचायत और विभिन्न लोगों से हम लोगों ने जुड़ करके विभिन्न घरों में जा कर के तरह-तरह के कार्यक्रम हुए। राजनीतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक आंदोलनात्मक रूप भी हम लोगों ने अपनाया।
फिर भी न्यायिक प्रक्रिया है, न्यायालय पर हमको पूरा भरोसा है, लेकिन न्यायालय के बहस में जो सरकार के तरफ से तर्क देने वाले उनके वकील हैं, वे बिल्कुल दुर्भावना से प्रेरित हैं। वे अपनी ओर से कुछ इस तरह की बातें रख दे रहे हैं जिससे न्यायालय को सही निर्णय लेने में परेशानी हो रही है। मुझको पता है दूध का दूध और पानी का पानी न्यायालय से होगा। वक्त ज़रूर लग रहा है, सत्य परेशान हो सकता है लेकिन सत्य पराजित नहीं हो सकता है, ये मुझको पूरा भरोसा है। न्यायालय से ज़रूर हम लोग को एकदम सफल तरीके से न्याय मिलेगा। सरकार चाहे भले जिस राजनीतिक दुर्भावनाओं से प्रेरित होकर के जो हथकंडे अपना ले, हम लोग उससे जरा भी न भयभीत हैं, न आतंकित हैं और न सरकार के सामने में झुकने के लिए तैयार हैं।
एक आखिरी सवाल है, सवाल यह है कि आरजेडी और जन अधिकार पार्टी की दोस्ती हो सकती है, गठबंधन हो सकता है क्या?
ये दूर दूर तक इसका कोई आसार नज़र नहीं आ रहा है कि आरजेडी और जन अधिकार पार्टी के संदर्भ में इस तरह की कोई अभी तक दूर दूर तक कोई आसार नहीं आ रहा है, कोई संभावना नहीं।
इसकी कोई संभावना नहीं है। चलिए, कुछ पॉलिटिकल सवाल थे जिन पर हमने राघवेंद्र कुशवाहा जी से बातचीत की और सवाल सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण था पप्पू यादव को लेकर, जिस तरह से पप्पू यादव को न्यायिक हिरासत में गए सौ दिन हो गए हैं और कई तरह के कयास बिहार के राजनीतिक घटनाक्रम को देखते हुए लगते रहते हैं। एक कयास यह भी चलते रहता है, बिहार की सियासी गलियारों में यह सवाल भी टहलता है कि क्या जन अधिकार पार्टी और आरजेडी की दोस्ती हो सकती है, तेजस्वी यादव पप्पू यादव साथ आ सकते हैं। तो उस सवाल को भी हमने जानने की कोशिश की, उसके जवाब को भी हमने समझने की कोशिश की। इस इंटरव्यू में इतना ही। कैमरामैन अनीस के साथ dtvbharat के लिए अभिषेक मिश्रा, पटना।